बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक्सरसाइज है हमारे पास बच्चे 2.3 इसके क्वेश्चन सेवन हम लोग पहले ही कर चुके थे लास्ट वीडियो में। आज हम लोग करेंगे question eight nine ten and onward जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हम लोग करेंगे। इस क्वेश्चन में ना मोस्टली आज का लेक्चर जो हम लोग कर रहे हैं, इसमें क्वोशेंट रूल यूज़ हो रहा है, ठीक है? क्योंकि आपको क्वेश्चन नंबर एट नज़र आ रहा होगा कि इसमें है एक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर ओवर एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है? तो हम लोगों को पता चल रहा है पहले क्वेश्चन से पता चल रहा है कि ये फ्रैक्शन में है तो हम लोग इसको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल लेट कर लेंगे कि ये y के इक्वल है, ठीक है? लेट कर लें इसको कि ये y के इक्वल है, y x का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर ओवर में x का स्क्वायर माइनस वन, ठीक हो गया। अब देखिए ये फ्रैक्शन में है तो हम लोग इस पे क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे, ठीक है? तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम लोग लिखेंगे differentiate with respect to x, differentiate with respect to x. अब हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं d y by d x और यहाँ पे हम लोग सिंपली क्वोशेंट रूल अप्लाई कर देंगे। क्वोशेंट रूल हमें पता है क्या होता है कि जो हमारे पास डिनोमिनेटर में होता है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम उसका स्क्वायर लेते हैं, फिर डिनोमिनेटर वाली चीज़ को ऊपर वैसे ही लिख देते हैं, फिर डी ओवर डी एक्स लिखते हैं और ऊपर वाली डी ओवर डी एक्स ऊपर वाली वैल्यू का लेते हैं हम लोग एक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर है हमारे पास, स्क्वायर का ख़ास ख्याल रखना है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे माइनस होता है, फिर हम लोग जो होता है ऊपर वाली वैल्यू को वैसे ही लिखते हैं एक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और डी ओवर डी एक्स नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव लेते हैं। नीचे वाली वैल्यू क्या है, एक्स का स्क्वायर माइनस वन इस वाली चीज़ का, ठीक है, ना कि इस वाली चीज़ का, ये तो फार्मूले का है एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, देन ये वाली चीज़ वैसे ही ऊपर वाली चीज़ का डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाली चीज़ वैसे ही और नीचे वाली चीज़ का डेरिवेटिव। देन इसको सॉल्व करेंगे एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ये वैसे ही एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ये भी वैसे ही। अब देखिए यहाँ पे टू है तो हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे पावर रूल अप्लाई हो रहा है, तो हम लोग टू को नीचे ले आएँगे, ठीक है, इस वाले टू को। तो ये टू इधर आ गया स्टार्ट में, एक्स का स्क्वायर प्लस वन, एक कमी की पावर को नीचे लेके आएँगे, पावर में एक कमी करेंगे और उसके बाद उस चीज़ का डेरिवेटिव लेंगे, उस चीज़ का डेरिवेटिव लेंगे जिसके ऊपर पावर होगी, मीन के बेस का डेरिवेटिव लेंगे। तो बेस हमारे पास क्या है, ये वाली चीज़ है ना, एक्स का स्क्वायर प्लस वन, तो इस बेस का डेरिवेटिव हमारे पता चल रहा है कि क्या आएगा, टू एक्स आएगा।
माइनस इस वाली बेस का जस्ट लिया वन तो ज़ीरो आ जाए ना, ये वाला देखें एक्स का स्क्वायर प्लस वन है, ठीक है? तो टू एक्स इसका डेरिवेटिव आ गया और प्लस वन का ज़ीरो आया तो ज़ीरो ऐड नहीं किया, जस्ट टू एक्स लिख लिया, माइनस। अब ये वाली चीज़ वैसे ही एक्स का स्क्वायर प्लस वन, ये वाली वैल्यू वैसे ही लिख देंगे और डी ओवर डी एक्स हम लोगों ने किसका लेना है? इस वाली चीज़ का। तो इसका अब हमारे पास क्या आएगा? टू एक्स सिंपली, यहाँ से हमें पता चल रहा है टू एक्स और माइनस वन का क्या होता है? ज़ीरो, तो हम वो ऐड नहीं करेंगे, जस्ट यही ऐड करेंगे। अब देखें यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है, ये दो वैल्यूज़ है हमारे पास, तो इनमें से क्या कॉमन आ रहा है? टू एक्स, एक्स का स्क्वायर प्लस वन कॉमन आ रहा है, यहाँ पे भी टू एक्स है ये और ये भी है, और देन हमारे पास देखें एक्स का स्क्वायर प्लस वन और एक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो दो आ, दोनों वैल्यूज़ में दोनों चीज़ें कॉमन है, तो इसको हम लोग कॉमन ले लेंगे टू एक्स और साथ में एक्स का स्क्वायर प्लस वन, ये माइनस वन है, ये प्लस वन है, ये कॉमन ले लिया। यहाँ पे क्या रह गया? सिंपली टू रह गया और एक्स का स्क्वायर माइनस वन, टू कौन सा वाला, ये वाला और ये चीज़ ये रह गई, ये हम लोगों ने नीचे लिख ली माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वन, एक हम लोगों ने कॉमन ले, ले लिया और एक अंदर रह गया एक्स का स्क्वायर प्लस वन, और टू एक्स हम लोग पहले ही कॉमन ले चुके हैं इसमें से, तो ये ही रह जाएगा यहाँ पे। और ब्रैकेट में हमारे पास क्या है, ओवर में सॉरी एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब इसको आप लोग ओपन कर लें, एक्स का स्क्वायर प्लस वन, इसको ओपन करें तो क्या आएगा, टू एक्स का square minus two minus x का स्क्वायर, माइनस से अंदर वाली वैल्यूज चेंज हो जाएंगी और माइनस वन, नीचे हमारे पास आएगा एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। अब देखें ये टू एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर है, तो इसमें से मीन के ये टू टू है और ये हमारे पास वन है। टू एक्स का स्क्वायर है माइनस एक्स का स्क्वायर है, तो इन ए, इसमें से एक माइनस करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा पॉजिटिव एक्स का स्क्वायर, ठीक है, एक्स का स्क्वायर और माइनस टू और minus one minus minus plus minus three, ये हमारे पास आ जाएगा टू एक्स वैसे ही और एक्स का स्क्वायर प्लस वन और साथ में ये प्लस नहीं है, ये मल्टीप्लाई हो रही है, ये एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर।
D y by d x. ये हमारा आंसर होगा। सिंपली हम लोगों ने क्या किया, टू एक्स एक्स का स्क्वायर प्लस वन वैसे ही लिख दिया, टू एक्स का स्क्वायर माइनस एक्स के स्क्वायर को हम सॉल्व किया तो एक्स का स्क्वायर आ गया पॉजिटिव का, माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री आ गया और ये वैसे ही लिख दिया, तो ये हमारे पास क्वेश्चन का आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर एट का। ठीक है, अब हम लोग करेंगे question number nine. Question number nine नहीं करेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन सेम इसी की तरह है, उसमें भी बस क्वोशेंट रूल ही अप्लाई करना है। हम लोग मूव ऑन करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन पे। तो बच्चे क्वेश्चन नंबर टेन था हमारे पास under root one one plus x over one minus x. ठीक है, पहले मैंने इसको वायलेट कर लिया था, देन मैंने कट कर दिया। क्यों कट किया? इसलिए कट किया कि हम लोग वाई को ऐसे लेट करेंगे कि वाई हम लोग इसका जो आ, है ना अंडर रूट उसको एक ही बना देंगे, one plus x over one minus x. इससे इसकी वैल्यू पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, मतलब कि वही वैल्यू रहेगी। तो इस वजह से मैंने इस one plus x one minus x को वाई लेट कर लिया इस तरह कि हमने इसका अंडर रूट एक ही बना दिया। नाउ हम लोग लिखेंगे differentiate with respect to x, differentiate with respect to x. तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, d y by d x equal में इस पूरी वैल्यू की जो हमारे पास वैल्यू है, आप लोग यहाँ पे हम कर भी लेते हैं one plus x one minus x one by two. ठीक है, हमें पता है कि जो स्क्वायर रूट होता है उसकी वैल्यू क्या आती है, वन बाई टू होती है ना, इसलिए हम लोगों ने इसकी वैल्यू लिख दी वन बाई टू। तो अब हमें पता चल रहा है कि वन बाई टू है तो पावर है, तो हम लोग यहाँ पे कौन सा रूल अप्लाई करेंगे, पावर रूल अप्लाई करेंगे। तो वन बाई टू को नीचे ले आएंगे, वन बाई टू को नीचे ले आएंगे और साथ में हम लोग पावर में से एक कमी करेंगे, one plus x one minus x. तो अगर हम वन बाई टू में से एक माइनस करेंगे तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई टू। साथ में हम लोग लिखेंगे d over d x base का डेरिवेटिव, मीन के जिसके ऊपर पावर थी वो हमारे पास क्या है, बेस क्या है, वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स। ठीक है, इसका डेरिवेटिव। अब ये वाली वैल्यूज वैसे ही लिखते जाएंगे, one plus x one minus x minus one by two dot इसका, इस पे तो देखें फ्रैक्शन थी तो पता चल रहा है कि कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है, power rule, sorry quotient rule. तो क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे हम लोग यहाँ पे, one minus वन माइनस एक्स का स्क्वायर और वन माइनस एक्स ऊपर वैसे ही और डी ओवर डी एक्स ऊपर वाली वैल्यू का डेरिवेटिव वन प्लस एक्स का डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाली वैल्यू देन नीचे वाली वैल्यू वैसे ही सॉरी ऊपर वाली वैल्यू वैसे ही वन प्लस एक्स और डी ओवर डी एक्स नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव नीचे वाली वैल्यू हमारे पास क्या है? वन माइनस एक्स बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बस आप लोगों ने इसका अंडर रूट लेके इसको बाय इस रूल से करना है कि पावर को इधर ले आना है तो क्वोशेंट रूल को आप लोगों ने सॉल्व करना है। One plus x one minus x minus one by two dot one minus x का स्क्वायर वन माइनस एक्स वैसे ही डी और डी एक्स वन प्लस इस इस चीज़ का हमारे पास डेरिवेटिव क्या आएगा? वन। क्यों? क्योंकि वन का हमारे पास क्या होता है डेरिवेटिव ज़ीरो कांस्टेंट टर्म है एक्स का डेरिवेटिव हमारे पास होता है वन तो वन प्लस ज़ीरो हमारे पास क्या आया? One minus one plus x वैसे ही d over d x one minus x तो इसका हमारे पास वन माइनस एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा? माइनस वन बच्चों, यहाँ पे एक चीज़ आपको नोट करने वाली है, वो ये है कि देखें, ये हमारे पास जो आ, क्या उसको कहते हैं पावर है माइनस में है माइनस वन बाई टू है। तो जब ये नीचे आएगी मीन के टू के साथ आएगी तो ये बन जाएगी ना one plus x one minus x ऊपर वन रह जाएगा, ठीक है? मीन के ये बेस जब नीचे आएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी तो जब हम लोग ऐसे आएगी one by two one plus x over one minus x ठीक है? डॉट ऐसे आएगी। ये ऊपर से मीन के नीचे आ गई, ये अगले नेक्स्ट स्टेप में बताती हूँ इसको क्या करना है। वन माइनस एक्स का स्क्वायर इसको सॉल्व करें आप लोग तो ये क्या आएगा? वन माइनस एक्स वन से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस और ये वाला माइनस प्लस हो जाएँगे तो वन प्लस एक्स हम लोग चेंज नहीं करेंगे, माइनस एक्स और प्लस एक्स कट जाएँगे। हमारे पास क्या आ जाएगा? टू टू ओवर में वन माइनस एक्स का स्क्वायर। तो अब ये वाली चीज़ यहाँ पे नोट करनी है कि ये जो हम लोग नीचे लेके आए थे ना इसको, अब हम लोग चाह रहे हैं कि हम ऊपर ले जाएँ इसको। मीन के हम लोग वन बाय टू तो ऐसे ही लिखा रहने दें और इसको ऐसे लिख दें। मीन के ये वन के साथ मल्टीप्लाई हो रही है, जब ये ऊपर जाएगी तो इसकी value one minus x over में वन प्लस एक्स आ जाएगी, ठीक है? डॉट और इस टू के साथ ये टू कैंसिल हो जाएगा। ये वन के साथ मल्टीप्लाई हो रही है, मीन के सब के साथ मल्टीप्लाई हो रही है और ये इस टू को हम लोगों ने इस टू के साथ कैंसिल कर दिया। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों ने क्या किया कि माइनस वन बाई टू, आप लोगों ने सिंपली ये करना है कि माइनस वन बाई टू होता है ना, तो आप लोगों ने नेक्स्ट स्टेप से ये स्टेप कर देना है। ये तो मैंने आपको करवाने के लिए ये स्टेप किया, आप लोगों ने इसको वन माइनस एक्स मीन के ये वाली चीज़ ऊपर ले जानी है और वन प्लस एक्स को नीचे ले आना और इसकी पावर को आप लोगों ने पॉजिटिव कर देना है, ठीक है। तो ये इस तरह आपका क्वेश्चन हो जाएगा। अब पता है क्या करना है, अब आप लोगों ने वन माइनस एक्स, ये वाला जो वन माइनस एक्स है ना, इसको तो सिंपली आप लोगों ने इसको उलट कर देना है, समझ ले मीन के इजी वर्डिंग में इसको उलट कर देना है कि one minus x one plus x को लिख के और इसकी पावर को पॉजिटिव कर देंगे, क्योंकि हम लोगों ने चेंज ही कर दिया उसकी फ्रैक्शन को। तो यहाँ पे अब हम लोगों ने क्या करना है कि वन माइनस एक्स और वन प्लस एक्स है ना, तो वन माइनस एक्स और वन माइनस एक्स सेम है। अगर बेस हमारे पास सेम हो तो हम उन लोगों, उन दोनों चीज़ों को ना, इन, इन दोनों वैल्यूज़ को इकट्ठा कर लेते होते हैं। तो ऊपर हमारे पास वन ही रहेगा, नीचे हमारे पास आ जाएगा वन प्लस एक्स का अंडर रूट और साथ में हमारे पास आएगा वन माइनस एक्स के टू और ऊपर से हमारे पास क्या आया माइनस वन बाई टू, तो हम साथ में लिख लेंगे माइनस वन बाई टू। इसको इधर ही सॉल्व करें वन और साथ में हमारे पास आ जाएगा वन प्लस एक्स का अंडर रूट और one minus x three by two, इसको टू टू ज़ार फोर, टू टू ज़ार four, four minus one three, three by two हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे क्या था d y by d x, तो ये बच्चे हमारे पास हो जाएगा question ten complete. Quotient rule हम लोगों ने सिंपली अप्लाई किया था और देन हम लोगों ने उस पर कर दिया था, सॉरी पावर रूल अप्लाई किया था, देन हम लोगों ने उसको सिंप्लीफाई करके क्वोशेंट रूल ले लिया था, देन हम लोगों ने क्वोशेंट रूल का उसको सॉल्व किया, टू के साथ टू को कैंसिल कर दिया। बस एक चीज़ इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट थी जो नेक्स्ट क्वेश्चन में भी हम लोग यूज़ करेंगे, वो ये वाली चीज़ थी। बाकी सब तो आपको समझ आ गया होगा कि बस इस वाली बेस को आप लोगों ने पॉजिटिव बनाना है तो आप इस फ्रैक्शन को चेंज कर देंगे। होपफुली आपको समझ आ गया होगा क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इसी तरह, इसलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा अच्छी तरह समझना होगा। देन अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। जी तो क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारे पास two x minus one under root over में अंडर रूट एक्स का square plus one. First of all हम क्या करते होते हैं, इसको लेट कर लेते होते हैं कि किसके इक्वल है वाई के।
Y is equal to two x minus one over में एक्स का स्क्वायर प्लस वन। Then हम लोग क्या लिखते होते हैं, differentiate with respect to x. अब यहाँ पे भी क्वोशेंट रूल अप्लाई होगा क्योंकि हमें पता चल रहा है कि दो चीज़ें हैं और फ्रैक्शन में है, दो वैल्यूज़ हैं और वो फ्रैक्शन में, इसलिए हम लोग यहाँ पे क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे। वो हमारे पास क्या होता है, d y by d x. First of all quotient rule क्या होता है कि नीचे वाली वैल्यू का स्क्वायर, एक्स का square plus one, one by two, इसको मैं लिख रही हूँ वन बाई टू किसका लिखा है, इस अंडर रूट का लिखा है, ठीक है, और इसका स्क्वायर, और ये वाली वैल्यू अब ऊपर वैसे ही एक्स का square plus one, one by two, just square नहीं, अंदर वाली वैल्यू वैसे ही डी ओवर डी एक्स, ऊपर वाली वैल्यू का डेरिवेटिव वो हमारे पास क्या है टू एक्स माइनस वन और साथ में माइनस ऊपर वाली वैल्यू वैसे ही टू एक्स माइनस वन, नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव, नीचे वाली वैल्यू हमारे पास क्या है एक्स का स्क्वायर प्लस वन और अंडर रूट, तो हम लोग लिखेंगे एक्स का square plus one, one by two, ठीक है, अंडर रूट की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी है। बाकी एक्स का square plus one, one by two का स्क्वायर, ठीक हो गया। यहाँ पे आएगा एक्स का स्क्वायर प्लस वन का वन बाई टू और डी ओवर डी एक्स इस पूरी का डेरिवेटिव। अब हमारे पास क्या आएगा, टू एक्स का डेरिवेटिव, तो हमारे पास आएगा टू, टू एक्स का डेरिवेटिव, क्योंकि एक्स हमारे पास क्या होता है वन, टू को वन से साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा टू, तो माइनस वन हमारे पास होता है zero, two minus zero two ही आएगा, minus two x minus one वैसे ही। और इस पे देखें अब कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है, पावर रूल, तो हम लोग यहाँ पे पावर रूल लगा लेंगे वन बाय टू और साथ में हम लोग लिखेंगे एक्स का स्क्वायर प्लस वन और इसमें पावर में से एक कमी करेंगे, ठीक है, एक्स का स्क्वायर प्लस वन और इसमें एक कमी करेंगे तो one by two minus one हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है, माइनस वन बाई टू आ जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करते होते हैं कि पावर को नीचे लेके आते हैं, उसमें एक कमी करते हैं और फिर बेस का डेरिवेटिव लेते हैं, मीन उस चीज़ का डेरिवेटिव लेते हैं जिसके ऊपर पावर होती है। तो बेस हमारे पास क्या है बेसिकली ये है एक्स का स्क्वायर प्लस वन, तो इसका ले डेरिवेटिव वो हमारे पास क्या आता है टू एक्स आता है, ठीक हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम फ्रैक्शन को अलहदा कर लेते हैं और बाकी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। फ्रैक्शन को अलहदा कर लेंगे और बाकी जो क्वेश्चन होगा उसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। मीन के कौन सी फ्रैक्शन, ये वाली फ्रैक्शन जो हमारे पास है ना, ये वाली, इसको हम लोग अलहदा कर लेंगे। इसको बच्चे थोड़ा सॉल्व भी कर लें, ये टू इस टू के साथ कैंसिल हो जाएगा तो ये एक्स का स्क्वायर प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। एक्स का स्क्वायर प्लस वन और साथ में ब्रैकेट्स, और यहाँ पे हमारे पास अब सिंपल हो जाएगा थोड़ा क्वेश्चन, ठीक है। अब देखें एक्स, ये टू अंडर रूट एक्स का स्क्वायर प्लस वन, ठीक, minus two x minus one, इस टू के साथ इस टू को कैंसिल कर दें, ठीक हो गया। अब हमारे पास क्या रह जाएगा, जस्ट एक्स रह जाएगा ना, तो एक्स लिखें और साथ में ये वाली value two x minus one, और ये जो माइनस वन बाई टू है एक्स का square plus one minus one by two, इसको नीचे ले आए तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। मीन के ये हमारे पास आ जाएगा एक्स का स्क्वायर प्लस वन का अंडर रूट। हम लोगों ने क्या करना है कि इसका एलसीएम ले लेना है, क्योंकि माइनस है और दो दो वैल्यूज फ्रैक्शन में है तो हम लोग इसका एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम हमारे पास क्या आएगा, अंडर रूट एक्स का स्क्वायर प्लस वन। तो इस वैल्यू को हम लोग अगर अंदर रखेंगे फ्रैक्शन में तो देन इस पे डिवाइड करते होते हैं, इसके नीचे क्या है वन, तो वन से डिवाइड करेंगे तो यही वैल्यू आ जाएगा। मीन के इसको इसके साथ हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अंडर रूट का स्क्वायर आ जाएगा, स्क्वायर से स्क्वायर रूट्स कट जाएंगे तो हमारे पास सिंपली क्या आ जाएगा टू और साथ में एक्स का स्क्वायर प्लस वन। एलसीएम तो सब बच्चों को लेना आता ही होगा, माइनस ये वाली चीज़ वैसी हुई तो हम ऊपर वाली वैल्यू को वैसे ही लिख लेंगे, मीन के हम लोग मल्टीप्लाई कर लेते हैं टू एक्स का स्क्वायर और माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स, ठीक है। यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट को क्लोज कर लेंगे। यहाँ पे हमारे पास आता है वन ओवर एक्स का square plus one, one over x का square plus one plus one two x का स्क्वायर, टू एक्स का स्क्वायर प्लस टू माइनस, हम माइनस पहले ही अप्लाई कर चुके हैं, अगेन अप्लाई नहीं करेंगे, माइनस टू एक्स का स्क्वायर और प्लस एक्स। अब देखिए कौन कौन सी वैल्यू कैंसिल हो रही हैं, ये प्लस है का है, ये माइनस का है, ये कैंसिल हो जाएंगे। ऊपर हमारे पास रह जाएगा एक्स प्लस टू और नीचे हमारे पास है एक्स का स्क्वायर प्लस वन।
तो एक तो ये वन बाई टू है और एक ये वन है, तो ये दोनों मिल के क्या हो जाएंगे थ्री बाई टू। ये हमारे पास आ जाएगा d y by d x. ये हमारा क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर टेन, सॉरी इलेवन। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और थर्टीन जो सेम है क्वेश्चन नंबर टेन की तरह। Now let's move on question number twelve. So question twelve है हमारे पास under root a minus x over में a plus x. First of all हम लोग इसको लेट कर लेंगे कि ये वाई की इक्वल है वन बाय टू। ठीक है, मैंने अंडर रूट की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी है, वन बाई टू सिंपली लिख दिया है यहाँ पे। ठीक है, अब हम लोग इसको लिखेंगे differentiate with respect to x. अब हम इस पे क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास d y by d x और इक्वली हम लोग इस पे क्वोशेंट रूल अप्लाई करेंगे तो क्या आएगा ए प्लस एक्स का स्क्वायर। सॉरी हम लोग इस पे ये नहीं करेंगे, फ़िलहाल हम लोग पावर रूल अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे d y by d x equals में ये नहीं करेंगे, पहले पावर रूल अप्लाई करेंगे ना, तो इसके लिए हम लोग पावर को नीचे लेके आएंगे, वन बाई टू लिखेंगे, देन हम लोग लिखेंगे a minus x a plus x, power में एक कमी करेंगे वो हमारे पास आएगी minus one by two power, और साथ में हम लोग लिखेंगे d over d x a minus x और ए प्लस एक्स। ठीक हो गया। यहाँ पे मैं, अ, सिंपली क्वोशेंट रूल अप्लाई करने लगी थी क्योंकि मैंने वन बाई टू नहीं था देखा, देन मैंने देखा तो वन बाई टू था, इस वजह से हम लोग, अ, फर्स्ट ऑफ ऑल इस पे, उम, पावर रूल अप्लाई करेंगे कि मीन पावर को नीचे लेके आएंगे, देन पावर में से कमी करेंगे और फिर बेस का डेरिवेटिव लेंगे। बेस हमारे पास क्या है, ए माइनस एक्स और ए प्लस एक्स सिंपली। ठीक है, वन बाई टू वैसे ही, ए माइनस एक्स वैसे ही, a plus x minus one by two. अब देखिए इस पे हमारे पास अप्लाई हो रहा है क्वोशेंट रूल, ठीक है ना, नजर आ रहा है। तो ए प्लस एक्स का स्क्वायर हम लोग लेंगे, ए प्लस एक्स वैसे ही, डी ओवर डी एक्स ऊपर वाली वैल्यू माइनस ऊपर वाली वैल्यू वैसे ही, और डी ओवर डी एक्स नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव अब देखिए इसको सॉल्व करें थोड़ा सा, ए प्लस एक्स का स्क्वायर हमारे पास आ जाएगा ए प्लस एक्स, ए का डेरिवेटिव ज़ीरो, तो यहाँ पे माइनस एक्स का derivative minus one minus a minus x, a plus x का डेरिवेटिव ए का ज़ीरो और यहाँ पे वन और वन बाय टू। इसको आप लोग, अब मैंने क्या कहा था कि अगर वन बाय टू को हम लोग पॉजिटिव बनाना चाहेंगे तो इसको हम लोग फ्रैक्शन को उल्टा कर लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा ऐसे ए प्लस एक्स ओवर में ए माइनस एक्स, यहाँ पे डॉट लिख लें, one by two, one by two, a plus x, a minus x dot a plus x का स्क्वायर, ठीक है। ऊपर वाली वैल्यू को आप लोग माइनस के साथ मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, minus a minus x minus a और माइनस माइनस प्लस एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए बच्चे प्लस एक्स और माइनस एक्स हमारे पास कट रहा है और ऊपर क्या रह रहा है माइनस टू ए। यहाँ पे मैं साथ ही लिख देती हूँ इक्वल्स माइनस टू ए, ऊपर वाली वैल्यू जस्ट, ठीक है, माइनस टू ए, इस वाली पूरी वैल्यू का minus two a, a plus x का स्क्वायर। तो इस वाली माइनस टू को हम इस वाले टू के साथ कैंसिल कर देंगे। ये आप लोगों ने नेक्स्ट स्टेप करके करना है। इस तरह वीडियो बहुत लॉन्ग हो रही थी, इस वजह से मैंने ऊपर ये स्टेप मिस कर दिए, ये आप लोग करेंगे स्टेप। यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ए प्लस एक्स, इस टू को टू के साथ कैंसिल कर दिए, जस्ट हमारे पास अब ए है और ओवर में ये वाली वैल्यू है, ठीक है। तो ए हम लोग ऊपर ही रहने देंगे, ए माइनस एक्स का अंडर रूट, ठीक है, और ए प्लस एक्स का स्क्वायर जो था, एक ये स्क्वायर था और ए ए प्लस एक्स की हमारे पास वैल्यू है वन बाई टू, ठीक है। ये हमारे पास टू है, ये वन बाई टू है, तो ये दोनों बेस सेम है, तो इस वजह से हम लोग इनको आ, ए, ए, साथ ले आएंगे, मीन या ऊपर ले जाएंगे या नीचे ले जाएंगे। नीचे लेके आना सेटिस्फाइड है तो हम लोग नीचे ले आएंगे वन प्लस एक्स, उस चीज़ की तरफ लेके जाते हैं जहाँ पे हम लोग ऊपर नीचे भी इसका रूल होता है कि जहाँ पे हमारे पास वैल्यू ज़्यादा होगी ना, मीन के यहाँ पे अगर टू ज़्यादा, अगर यहाँ पे वन बाई टू होता, यहाँ पे टू होता तो हम लोग ऊपर ले जाते, ठीक है। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे टू है, मीन कि यहाँ पे वैल्यू बड़ी है, पावर जो है टू बड़ी है, इस वजह से हम इस चीज़ को नीचे लेके आएंगे तो टू और वन बाई टू आपस में होंगे, प्लस होंगे तो हमारे पास थ्री बाई टू आ जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा, ये मैंने दो दफ़ा लिख दिया, आप इसको कट कर दें और यहाँ पे d y by d x, ठीक हो गया। A over a minus x और साथ में ए प्लस एक्स का थ्री बाई टू है। ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रही थी, इस वजह से मैंने इसको साथ लिख दिया, इसको कैंसिल कर दिया, यहाँ यहाँ पे थ्री बाई टू लिख दिया, मीन के एक a plus x three by two आना, दो नहीं आनी। ठीक हो गया। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बच्चे ये देखें, ये क्वेश्चन अभी कंप्लीट नहीं हुआ, ये टू से टू को कैंसिल कर दिया था तो ये माइनस ए था हमारे पास, तो यहाँ पे हम लोग ने माइनस नहीं लगाया तो ये माइनस लगा लीजिएगा, ठीक है जी बच्चे। तो क्वेश्चन थर्टीन है हमारे पास, एक्स का square plus one under root x का square minus one. First of all हम इसको लेट कर लेते हैं कि ये इक्वल किसके है, वाई के, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे y is equal to, ये जो दो अंडर रूट है ना, इसको एक ही अंडर रूट लिख लेंगे। मीन क्या लिखेंगे हम लोग, x का स्क्वायर प्लस वन ओवर में x का स्क्वायर माइनस वन, और इसकी वैल्यू हम लोग लिख लेंगे वन बाई टू। क्यों? क्योंकि देखिए दोनों के ऊपर अंडर रूट है ना, तो हम लोग दोनों को सेम कर लेंगे, मीन के दोनों को एक जैसा कर लेंगे। Then दोनों की वैल्यू हमारे पास वन बाई टू है, तो हम लोगों ने दोनों को इकट्ठा लिख के और उनकी पावर को कर दिया वन बाय टू, ठीक है। अब हम लोग सिंपली इस पर पावर रूल अप्लाई करेंगे, जैसे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर टेन में किया, जैसे ही हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में किया है। तो पावर रूल अप्लाई करेंगे, mean one by two, power को नीचे लेके आएंगे, then power में एक कमी करेंगे, एक्स का square plus one over x का स्क्वायर माइनस वन, इसमें कमी करेंगे, हमारे पास आएगा माइनस वन बाई टू, और साथ में हम लोग लिखेंगे बेस का डेरिवेटिव। बेस हमारे पास क्या है, d over d x, base हमारी है एक्स का स्क्वायर प्लस वन और एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। अब देखें वन बाई टू वैसे ही ये वाली वैल्यू भी फिलहाल वैसे ही एक्स का स्क्वायर प्लस वन ओवर में एक्स का स्क्वायर माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन बाई टू और डॉट इस पूरी पे हमारे पास कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है, क्वोशेंट रूल, तो फिर हम लोग क्वोशेंट रूल अप्लाई कर देते हैं। एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, नीचे वाली वैल्यू वैसे ही, मीन एक्स का स्क्वायर माइनस वन वैसे ही, ऊपर वाली वैल्यू का derivative d over d x, x का स्क्वायर प्लस वन माइनस ऊपर वाली वैल्यू वैसे ही डी ओवर डी एक्स, नीचे वाली वैल्यू का डेरिवेटिव एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। अब देखिए वन बाई टू एक्स का स्क्वायर प्लस वन एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ये हमारे पास है minus one by two dot एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ये वाली चीज़ वैसे ही एक्स का स्क्वायर माइनस वन, इसका डेरिवेटिव लेना है तो ये क्या आएगा टू एक्स, वन का तो ज़ीरो आता है तो हम लोग यहाँ पे सिंपली लिख देंगे टू एक्स माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वन। इस चीज़ का डेरिवेटिव क्या आएगा, यहाँ पे भी टू एक्स आएगा। अब देखिए हम अब लोग टू एक्स को कॉमन ले लेते हैं इसमें से, ठीक है, टू एक्स को कॉमन ले लेते हैं ताकि क्वेश्चन थोड़ा सा सिंपल हो जाए और हमारे लिए करना इजी हो। टू एक्स को कॉमन ले लिया तो आ जाएगा एक्स का स्क्वायर माइनस वन एक्स का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और नीचे हमारे पास आ जाएगा एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। यहाँ पे हम लोग फ्रैक्शन को कर देते हैं, मीन पॉजिटिव कर देते हैं, तो पॉजिटिव करने के लिए हमें पता है कि हम लोग इसकी फ्रैक्शन को चेंज कर देते हैं, एक्स का स्क्वायर माइनस वन एक्स का स्क्वायर प्लस वन। अगर ये नेगेटिव होगा तो एक्स का स्क्वायर प्लस वन ऊपर होगा, तो अगर हम लोगों ने इसको पॉजिटिव करना है, मीन नेगेटिव से पॉजिटिव करना है, तो इसकी फ्रैक्शन को चेंज कर देंगे। तो बच्चे इस वाले टू को आप लोग इस वाले टू के साथ कैंसिल कर दें, ठीक है, इस वाले टू को आप इस वाले टू के साथ कैंसिल कर दें और बाकी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। इस वाले को खोल लें बच्चे, ये हमारे पास ऊपर आ जाएगा x और साथ में हमारे पास क्या है एक्स का स्क्वायर माइनस वन, एक्स का स्क्वायर माइनस वन, ये क्या कर दिया है यहाँ पे माइनस था, ठीक है, ये ब्रैकेट मैंने लगा दिया ताकि पता चले कि हम लोगों ने कॉमन लिया टू एक्स, तो एक्स का स्क्वायर माइनस वन ये वाला और माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वन ये वाला। तो एक्स ये इधर ही इस ब्रैकेट को अंदर हम लोग ये वाली ब्रैकेट लगाएंगे, एक्स का स्क्वायर माइनस वन, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर दे तो माइनस एक्स का स्क्वायर और माइनस वन आ जाएगा। नीचे हमारे पास क्या है एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, और डॉट यहाँ पे हमारे पास है एक्स का स्क्वायर माइनस वन और एक्स का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब देखें ये माइनस एक्स का स्क्वायर है, ये पॉजिटिव एक्स का स्क्वायर है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये आ जाएगा हमारे पास माइनस टू, ऊपर माइनस टू, तो इस माइनस टू को इस एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दे तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस टू एक्स, ठीक है, और नीचे हमारे पास एक्स का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो ये भी हमारे पास एक्स का स्क्वायर माइनस वन है। तो मैंने क्या बताया था, उस वैल्यू की तरफ आएंगे जहाँ पे पावर ज़्यादा हो गई तो ये भी नीचे आ जाएगी ना, क्योंकि दोनों बेस इक्वल्स हैं। तो एक्स का स्क्वायर प्लस वन इसका अंडर रूट तो वैसे ही लिखेंगे और साथ में एक्स का स्क्वायर माइनस वन इसकी टू है, ये वन बाई टू दोनों मिल के हमारे पास आ जाएंगी थ्री बाई टू और ये हमारे पास आ जाएगा d y by d x.
तो क्वेश्चन थर्टीन हमारे हो गए कंप्लीट। क्वेश्चन टेन आप लोग अच्छे तरीके से कर लेंगे, टेन, ट्वेल्व और थर्टीन सेम सेम क्वेश्चन है, एक ही रूल इसमें यूज़ हो रहा है। तो अगर आप टेन अच्छे तरीके से कर लेंगे तो बाकी आपको इजीली समझ आ जाएंगे। बस इस मेथड को फॉलो करना है तो क्वेश्चंस हो जाएंगे इजीली इंशाल्लाह। और अगर कोई भी कंफ्यूजन हुई तो आप लोग कमेंट्स में पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।